Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ 7 मंथ baby की growth and development के बारे में एंड baby activities. अब हम बात करेंगे बच्चे के मानसिक विकास के बारे में। सबसे बड़ा अचीवमेंट जो आपका baby इस टाइम पे पूरा करेगा वो ये है कि अब आपका baby बोलने की कोशिश करना स्टार्ट कर देगा। वो तरह तरह की आवाज़ें निकाल कर आपको अपनी तरफ आकर्षित करेगा। इसके साथ आप सुनोगे कि आपका baby इस टाइम दादा, नाना ऐसे वर्ड्स भी बोलना स्टार्ट कर देगा। सेकंड चेंजेस जो आपको आपके baby में दिखाई देंगे वो ये है कि इस टाइम पे बच्चा बहुत ज़्यादा क्यूरियस हो जाता है। वो अपने आसपास जो भी चीज़ें होती है उसमें इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर देता है। खाने की चीज़ हो, खेलने की चीज़ हो, हर एक चीज़ में इस टाइम पे बच्चा एक्सपेरिमेंट करना पसंद करता है। नेक्स्ट development जो आपके baby में आपको दिखाई देंगी वो ये है कि इस टाइम पे बच्चा चीज़ों को नोटिस करना स्टार्ट कर देगा। जैसे कि आप कोई भी टॉयज अपने baby के सामने लेके आओगे, अगर वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है तो उसे गौर से देखेगा एंड जब आप उस टॉयज को इधर उधर करोगे तो बच्चा उस चीज़ को निहारने की कोशिश करेगा, उधर की तरफ देखना स्टार्ट करेगा। नेक्स्ट चेंज जो आपको आपके baby में दिखाई देंगे वो ये है कि अब बच्चा अपनी फेवरेट चीज़ को समझना स्टार्ट कर देगा। जैसे कि अगर बच्चे को कोई टॉयज पसंद है तो वो उस टॉयज के साथ खेलना, उसे अपने साथ रखना, उसके प्रति लगाव उसका बढ़ता जाता है। इस टाइप के चेंजेस आपको इस टाइम पे दिखाई देंगे। अब हम बात करेंगे बच्चे के शारीरिक विकास के बारे में। शारीरिक विकास में सबसे पहली चीज़ ये आती है कि इस टाइम पे आप देखोगे कि आपके baby को बैठने के लिए किसी भी सहारे की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे कि पहले आपका baby किसी सपोर्ट के थ्रू बैठता था, बट इस महीने में आप देखोगे कि आपका baby बिना किसी सहारे के बैठना शुरू कर देगा। सेकेंड चेंजेस जो इस टाइम पे आपको आपके baby में दिखाई देंगे वो ये है कि अब आपका baby किसी भी साउंड की तरफ देखना, उसकी तरफ अट्रैक्ट होना स्टार्ट कर देगा। जैसे कि आप ट्राई करोगे कि आप अपने baby के सामने जब ताली बजाते तो आप देखोगे कि आपका baby उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, कोई भी म्यूजिक उसको सुनाई दे रहा है तो उसकी तरफ भी अपना इंटरेस्ट शो करना इस टाइम पे स्टार्ट कर देगा। नेक्स्ट development जो इस टाइम पे आपका baby अचीव करेगा वो ये है कि अब बच्चों के हाथों की जो पकड़ होती है वो स्ट्रॉन्ग होना स्टार्ट हो जाती है। वो चीज़ों को पकड़ना, उठाना सीख जाते हैं एवं उन्हें पकड़कर एक जगह से दूसरी जगह भी रखने की कोशिश वो इस टाइम पे करना स्टार्ट करते हैं। अगर आप अपने baby को प्लेट बिनिंग यानी कि फिंगर फूड ऑफर करते तो आप देखोगे कि आपका baby उसे पकड़कर खाना भी स्टार्ट करता है। नेक्स्ट development जो आपका baby इस टाइम पे पूरा करेगा वो ये है कि अब बच्चा चबाने की भी कोशिश करना स्टार्ट कर देता है। जब आप baby को खाना देते हो तो आप देखोगे कि आपका baby थोड़ा-थोड़ा उसे चबाना स्टार्ट कर देगा एंड इस टाइम पे बच्चे का जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो पहले के कंपैरिजन में थोड़ा स्ट्रांग होना स्टार्ट हो जाता है। नेक्स्ट शारीरिक चेंजेस जो आपके baby में आपको इस टाइम पे दिखाई देंगी वो ये है कि इस टाइम पे बच्चा खड़े होने की भी कोशिश करना स्टार्ट कर देगा।
जी हाँ, आपका baby अब सपोर्ट के थ्रू खड़ा होगा, जैसे कि सोफ़ा है तो सोफ़े के सहारे से, कुर्सी के सहारे से, बेड के सहारे से अब वो खड़ा होना स्टार्ट कर देगा। And last and most important changes जो आपके baby में आपको दिखाई देंगी वो ये है कि अब बच्चा देर रात तक सोना भी स्टार्ट कर देगा। जैसे कि जब बच्चा छोटा होता है तो उसकी नींद ज़्यादा देर की नहीं होती, रात को बार बार जगता है, बट अब baby आपका एक लॉन्ग नैप लेना भी स्टार्ट कर देगा। मेरा बच्चों से रिलेटेड एक और चैनल है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी, जिस पे आप लोगों को उसके daily routine, baby food ideas and growth and development के जैसे और भी वीडियोज देखने को मिल जाएंगे। तो प्लीज़ उस चैनल को जाके ज़रूर विजिट कीजिए। अब हम बात करेंगे बच्चे के सामाजिक और भावनात्मक विकास के बारे में। इस टाइम पे आप अपने baby में देखोगे कि बच्चा अपनों से दूरी का दुख बताना स्टार्ट कर देता है। जैसे कि पेरेंट्स, मम्मा पापा उससे दूर होते हैं तो बच्चा समझ जाता है कि उसकी माँ उससे दूर है, उसकी पापा उससे दूर है, तो अपने जो इमोशंस है वो बच्चा आप लोगों को बताना स्टार्ट कर देगा, उसे समझना स्टार्ट कर देगा। तो इस टाइप के चेंजेस आपको आपके baby में दिखाई देंगे। नेक्स्ट जो सोशल चेंजेज आपके baby में आपको दिखाई देंगे वो ये है कि अब baby जो जान पहचान के लोग जैसे उसे दिखाई देंगे उनको देखकर वो अपनी खुशी भी जाहिर करना स्टार्ट कर देता है। जब उसके सामने उसकी मम्मा या फिर जिसको भी वो जानता है उस टाइम पे आएगा तो वो देखना बच्चा बहुत ज़्यादा हंसने लगेगा। तो इस टाइप के चेंजेज आपको आपके baby में दिखाई देंगे।